हेलो दोस्तों दोस्तों नेटफ्लिक्स पर मैं फेक प्रोफाइल नाम का spanish show इंग्लिश में देखने की कोशिश कर रहा था। मैंने फर्स्ट एपिसोड का review किया था, वहाँ पे मैंने कहा था कि मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ इस शो को आगे भी कंटिन्यू करने के लिए, क्योंकि फर्स्ट एपिसोड काफ़ी अच्छा था। वहाँ पे जो भी चीज़ें हुई वो सब कुछ अच्छी थी, मतलब एक एक पोटेंशियल मुझे नज़र आ रहा था, मुझे लग रहा था कि आगे के एपिसोड्स और ज़्यादा अच्छे होंगे, क्योंकि उसने मुझे काफ़ी एक्साइट किया था, जो भी था अच्छा था। लेकिन यार सेकंड एपिसोड से मैं कहूँगा कि ये शो यार पूरी तरह से ठंडा पड़ गया, फ्लैट हो गया, मतलब स्टोरी के नाम पर कुछ भी नहीं हो रहा। कमीला फर्नांडो के नेबर में जाके रहने लगती है। उसने एक एक बंदे को हायर किया, उसको एक्टिंग करनी है कि वो उसका हस्बैंड है, एंड वो दोनों उसके पड़ोस में जाके रहते हैं, एंड फर्नांडो को डराने के लिए ये सब कर रही है वो। एंड उसके पीछे का उसका मोटिव क्या है, मतलब जो भी मोटिव था उसका वो वो उतना मुझे यार लॉजिकली पसंद नहीं आया, उतना अच्छा मुझे लगा ही नहीं, फील ही नहीं आया। एंड दूसरी तरफ फर्नांडो, उसकी फैमिली पर ये शो ज़्यादा फोकस करता है बजाय कमीला के। मतलब उसका साला है, उसका ससुर है, उसकी बीवी है, उसका बेटा है, जो ये सब फैमिली ड्रामा यहाँ पर चल रहा है जिसमें कोई फील ही नहीं आता, कोई मज़ा ही नहीं आता। एंड उसका जो साला है, ब्रदर इन लॉ है, वो होमो है, एक रेस्टोरेंट एक रेस्टोरेंट चलाता है वो। तो ये सब यहाँ पर हो रहा है। एंड मुझे कॉन्सेप्ट के नाम पर, ट्रीटमेंट के नाम पर यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं पड़ा, मसाले के नाम पर कुछ भी यहाँ पे अच्छा नहीं लगा सेकंड एपिसोड से। एंड टू बी ऑनेस्ट यार, मैं फोर्थ एपिसोड तक आते आते पूरी तरह से डिस्कनेक्टेड हो गया था, मतलब मेरा मन नहीं कर रहा था कि मैं फोर्थ एपिसोड को भी आखिर तक देखूं, ये भी मेरा मन नहीं कर रहा था, क्योंकि यार पेसिंग को लेकर, लेंथ को लेकर बहुत सारे इशूज़ यहाँ पर हो गए। फर्स्ट एपिसोड अच्छा था, शो का स्टार्ट काफ़ी अच्छा था, एंड मैंने कहा भी था कि मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ, एंड मैंने एक्साइटमेंट के साथ इसको देखा, लेकिन अब मुझे मज़ा ही नहीं आया, मतलब मतलब बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया सेकेंड एपिसोड के बाद। सेकेंड एपिसोड से यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा, मतलब कुछ भी हो रहा है यहाँ पे। एंड वो जो उसका ससुर है, जो उसका फादर इन लॉ है फर्नांडो का, मतलब उसका जो भी रियल नाम है, उसका जो ससुर है, वो उस पर नज़र रखे हुए, मतलब अपने दामाद पे नज़र रखे हुए, एंड वो कमीला पे भी वो नज़र रखे हुए है। उसके घर में कैमरे लगे हुए हैं, मतलब उसका जो फर्नांडो का जो लड़का है वो उसको बैठा बैठा देखता रहता है, वो क्या कर रहे हैं, उनका टपाटप चल रहा है यहाँ पे, ये बैठ के देख रहा है, एंड वो अपना हाथ काट लेता है, पता नहीं क्या क्या कर रहा है, ये हो रहा है यहाँ पर। मतलब मसाले के नाम पर, कॉन्सेप्ट के नाम पर, ट्रीटमेंट के नाम पर, पोटेंशियल के नाम पर, ड्रामे के नाम पर कुछ भी यहाँ पे मुझे अच्छा देखने को नहीं मिला, कुछ भी नहीं है। एंड स्टोरी लाइन में स्टोरी लाइन में ही कोई बात नहीं है कुछ भी यार। एंड पेसिंग यार बहुत ठंडी है, स्लो है, एंड लेंथ यार बहुत ज़्यादा फील होती है, इवन आधे आधे घंटे के एपिसोड हैं जो कि काफ़ी लंबे फील होते हैं। एंड यहाँ पर तो दस एपिसोड हैं, तो मैंने पाँचवा एपिसोड लगभग आधा देखकर छोड़ दिया, क्योंकि मुझे अच्छा ही नहीं लगा, कुछ भी यहाँ पे अच्छा नहीं है यार। ऊपर से hindi में डब नहीं किया गया, तो मैंने सोचा कि यार इतना कोई खास इंडिया में इसकी डिमांड भी नहीं होगी कि मैं आखिर तक इसको देखूँ। अब ये कौन सा एलीट है या मनी हाइस्ट है जिसको लोग यार पागल हो जाएंगे देखने के लिए। तो यार यहाँ पे मुझे टू बी ऑनेस्ट कुछ भी अच्छा नहीं लगा स्टोरी लाइन के नाम पर। एंड फर्स्ट एपिसोड में कुछ चीज़ें हुई, मतलब ड्रोन वाले शॉट को लेकर जो भी मुझे लग रहा था कि आगे चल के कुछ अच्छा होगा, तो उसका भी कुछ नहीं हुआ। उसका जो वो I guess वो एक्स बॉयफ्रेंड है जो उसके पीछे पड़ा हुआ है, वो फ़ोन ऑन करता रहता है, वो उठाती नहीं है, मतलब पता ही नहीं उन दोनों का क्या लफड़ा चल रहा है। तो ये मतलब यार यहाँ पे कुछ भी नहीं था फेक प्रोफाइल इस शो में, मतलब चार पाँच एपिसोड मैंने देख लिए एंड यहाँ पे कुछ भी मुझे अच्छा नहीं लगा फिलहाल के लिए। एंड आगे मैं यार नहीं देखूंगा, मतलब क्या ही है, कुछ भी अच्छा नहीं है यहाँ पर। तो भाई ये एंड यार मैं नहीं कह पाऊँगा कि अब आप इसको देखो यार। फर्स्ट एपिसोड अच्छा था, मुझे लगा था, मैंने कहा भी था कि भाई देख लो, लेकिन अब यार यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा। मतलब राइटिंग पूरी तरह से घटिया हो गई, प्रेजेंटेशन घटिया हो गया, एग्जीक्यूशन घटिया हो गया एंड स्क्रीन प्ले में कोई बात ही नहीं है, स्क्रीन प्ले का कोई पता ठिकाना ही नहीं है एंड जो भी हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि कमीला उसके पड़ोस में क्यों रह रही है, उसका जो उसने रीज़न बताया, लेकिन यार वो मुझे उतना अच्छा नहीं लगा यार। चार महीने का रिलेशनशिप था, ऐसा होता है दुनिया में, दुनिया में फिफ्टी परसेंट लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो किसी ने चीट किया है तो उसका मतलब ये कि तुम उसके पीछे पड़ के रह जाओगे। तो यार ये मुझे मतलब उतना कुछ जमा नहीं, उतना कुछ हजम नहीं हुआ। तो जो भी था यार मुझे बस डिसेंट भी नहीं बोल सकता मैं यार, बिलो एवरेज शो था मैं ऐसा कह पाऊँगा। एंड यार एक्टिंग यार ठीक ठाक ही थी, मतलब कोई भी उतना ग्रेट नहीं था कि यार किसी ने कुछ बहुत ग्रेट कर दिया हो एक्टिंग के नाम पर। हाँ ठीक ठाक थी, अच्छी थी, ऐसा कह सकते हैं, कोई डिसअपॉइंट नहीं करता, लेकिन कोई ग्रेट भी नहीं था। सो जस्ट यार two stars out of five for fake profile. मैंने पाँच एपिसोड, मतलब पाँचवा एपिसोड आधा देखा एंड छोड़ दिया, तो टू स्टार्स यार। बाकी आप यार देख रहे हो तो लिख के बताना आप लोगों को यहाँ पर क्या अच्छा लग रहा है क्या नहीं है। एंड अगर आप आखिर तक पहुँचते हैं तो बताना कि ये एंड में कैसा था, क्या था, यहाँ पर क्या अच्छा था क्या ख़राब था, वो आप मुझे लिख के बता सकते हैं। सो मुझे यहाँ पे कुछ भी अच्छा नहीं लगा भाई। सो ये है। बाकी अब पूरी तरह से एटीन प्लस शो है एज I said, मैंने उस वीडियो में कहा भी था। सो ये बाकी आपने देखा है तो लिख के बताना आप लोगों के इस पर क्या take and like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। This is NiteshAnand signing up, thank you.